आप लोग लगातार सिर्फ बोल रहे हैं, बयान दिया जा रहा है, लेकिन कार्रवाई नहीं की जा रही है। क्यों आखिर अभी तक अपर मुख्य सचिव के के पाठक के विरुद्ध जो है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कार्रवाई नहीं किए, जबकि खुद उन्होंने फिर से एक फैसला लिया और कहा कि तेरह फरवरी को जब जितने भी नियोजित शिक्षक हैं वो विधानसभा का घेराव करने वाले हैं, तो उस वक्त हंड्रेड परसेंट उपस्थिति होनी चाहिए। भाई वो अपनी मांगों के लेकर के अपने हक के लिए अगर विधानसभा का घेराव करने आ रहे हैं तो आप शत प्रतिशत उपस्थिति फिर कैसे खोज रहे हैं?
मनीष जी, आप जानते हैं कि हम लोग अभी जस्ट कुछ दिन पहले सरकार में आए।
सरकार बनने के बारह तेरह दिन हो गए, मंत्री पद भी बट गया, अब फिर और कब अच्छे तरीके से सरकार चलने की आप बात कर रहे हैं?
कहाँ सरकार बने हुए पंद्रह दिन हो गया, अभी तो बहुमत भी साबित नहीं हुआ है। बारह का इंतजार कीजिए।
मंत्री तो बन गए ना।
मंत्री दिया गया है, चार पांच मंत्री बने हैं, उनमें दिया गया है, अभी प्रभाव दिया गया है।
हम्म
और मंत्री जब बनेंगे, अपने अपने डिपार्टमेंट का जब हो जाएंगे, अच्छे से काम शुरू हो जाएगा सुचारू रूप से, फिर उस पर हम लोग बैठ के चर्चा करेंगे क्या।
हम्म हम्म भी बट गए। पटना के गांधी मैदान से नीतीश कुमार ने भाषण भी दिया और कहा कि supplementary रिज़ल्ट जारी किया जाएगा। फिर कहां पेच फंस गया कि शिक्षा विभाग ने ये कहा कि अनुशंसा नहीं की जा सकती है। भाई ये तो आप नोटिफिकेशन में भी आप निकाल चुके थे, तो फिर कहां समस्या आया कि आप पीछे हट गए हैं? आपकी सरकार है, अभ्यर्थी लगातार मिल भी रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई उनके लिए नहीं हुआ।
और फिर हम वही जवाब देंगे कि हम उस समय थे, जिस समय का बात है, हम अभ्यर्थी के साथ थे।
हम्म ऐसे नोटिफिकेशन का क्या महत्व जिस नोटिफिकेशन का पालन भी ना किया जाए, वो भी आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने उस नोटिफिकेशन को लाया, उसको खुद ही मानने को तैयार नहीं है, supplementary रिज़ल्ट नहीं जारी कर रहे हैं, थर्ड फेज का बहाली निकाल दिए, कह रहे हैं इसी को supplementary एग्जाम समझा जाए, तो फिर ये तो अन्याय हो गया अभ्यर्थियों के साथ।
जिस जिस पॉइंट देखिए, पहले भी हम लोग चर्चा करते आए हैं कि पहला फेज जो हुआ था उसमें भी ऐसा हुआ था कि डीएलएड वाले और बीएड वाले का था एक से पाँच वाला, उसमें भी नोटिफिकेशन हो गया था, इवन एग्जाम कंडक्ट हुआ, रिजल्ट रुक गया गया।
हम्म हम्म नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं Media Darshan. बिहार में एक बार फिर से एन डी ए की सरकार बन गई, लेकिन जो अभ्यर्थी supplementary रिज़ल्ट का इंतजार कर रहे थे उनके हाथ अभी भी निराशा लगा है। अगर बात की जाए बिहार में तो नियोजित शिक्षकों के लेकर के जो सक्षमता परीक्षा की भी बात की जा रही थी, इसके बाद के के पाठक के द्वारा एक आदेश जारी किया गया और कहा गया कि तीन बार यदि परीक्षा में असफल होते हैं तो उन्हें सेवा मुक्त कर दिया जाएगा। इन्हीं तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं rljd के प्रवक्ता हेमंत कुमार जी। हेमंत जी, क्या लगता है के के पाठक का फरमान आया है, उन्होंने कहा कि नियोजित शिक्षक अगर तीन बार फेल करते हैं तो उन्हें सेवा मुक्त कर दिया जाएगा। क्या लगता है ये तानाशाही सही है या गलत है, आपको क्या लगता है?
देखिए, इस मैटर पे हमारे नेता पहले ही बोल चुके हैं कि अगर तीन बार उनसे परीक्षा लिया जाए और फेल होते हैं तो उनको नौकरी से नहीं हटाया जाए। और से बहुत से ऐसे काम होते हैं जो शिक्षा से अलग होते हैं, उसमें लगाया जाए। लेकिन एक बार जो नौकरी में ले लिए और उनसे परीक्षा लेंगे आप, कोई भी हो, के के पाठक साहब भी आई ए एस रहे हैं, इतने साल के बाद उनसे अगर आप कुछ लेंगे उनके पेपर का तो हो सकता है कि वो नहीं कर पाए क्वालिफाई।
हम्म हम्म। अगर बात की जाए तो आप लोग लगातार सिर्फ बोल रहे हैं, बयान दिया जा रहा है, लेकिन कार्रवाई नहीं की जा रही है। क्यों आखिर अभी तक अपर मुख्य सचिव के के पाठक के विरुद्ध जो है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कार्रवाई नहीं किए, जबकि खुद उन्होंने फिर से एक फैसला लिया और कहा कि तेरह फरवरी को जब जितने भी नियोजित शिक्षक हैं वो विधानसभा का घेराव करने वाले हैं, तो उस वक्त हंड्रेड परसेंट उपस्थिति होनी चाहिए। भाई वो अपनी मांगों के लेकर के अपने हक के लिए अगर विधानसभा का घेराव करने आ रहे हैं तो आप शत प्रतिशत उपस्थिति फिर कैसे खोज रहे हैं?
मनीष जी, आप जानते हैं कि हम लोग अभी जस्ट कुछ दिन पहले सरकार में आए, पहले हम विरोध में थे, हम शिक्षकों के साथ थे।
हम्म हम्म
अभी सरकार में आए हैं, सरकार पूरी तरह गठित नहीं हुई है, एक बार हो जाने दीजिए, तब हम अच्छी तरह इस मुद्दे पे आपसे बात कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं कि क्या होना चाहिए और क्या हम लोग का स्टेप होगा।
हम्म हम्म। अब सरकार बनने के बारह तेरह दिन हो गए, मंत्री पद भी बट गया, अब फिर और कब अच्छे तरीके से सरकार चलने की आप बात कर रहे हैं?
कहाँ सरकार बने हुए पंद्रह दिन हो गया, अभी तो बहुमत भी साबित नहीं हुआ है, बारह का इंतजार कीजिए।
मंत्री तो बन गए ना।
मंत्री दिया गया है, चार पांच मंत्री बने हैं, उनमें दिया गया है, अभी प्रभाव दिया गया है।
हम्म
और मंत्री जब बनेंगे, अपने अपने डिपार्टमेंट का जब हो जाएंगे, अच्छे से काम शुरू हो जाएगा सुचारू रूप से, फिर उस पर हम लोग बैठ के चर्चा करेंगे क्या अच्छा हो सकता है दोनों के हित में।
हम्म हम्म
देखिए, मध्यम मार्ग हमारा रहा है नीति, संविधान को हम लोग मानने वाले हैं और जो भी होगा न्याय संगत उस पर कार्रवाई होगा, कोई ऐसा तानाशाह रवैया नहीं होगा, इतना हम आपको आश्वस्त करते हैं।
हम्म हम्म। अब बात की जाए B P S C T R E two supplementary result को लेकर के, नोटिफिकेशन जब आया था फॉर्म भरने का, उस दौरान भी इसमें मेंशन किया हुआ था कि supplementary रिजल्ट जारी किया जाएगा। इसके बाद एग्जाम हुए, नियुक्ति पत्र भी बट गए। पटना के गांधी मैदान से नीतीश कुमार ने भाषण भी दिया और कहा कि supplementary रिजल्ट जारी किया जाएगा। फिर कहां पेच फंस गया कि शिक्षा विभाग ने ये कहा कि अनुशंसा नहीं की जा सकती है। भाई ये तो आप नोटिफिकेशन में भी आप निकाल चुके थे, तो फिर कहां समस्या आया कि आप पीछे हट गए हैं? आपकी सरकार है, अभ्यर्थी लगातार मिल भी रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई उनके लिए नहीं हुआ।
और फिर हम वही जवाब देंगे कि हम उस समय थे, जिस समय का बात है, हम अभ्यर्थी के साथ थे, जिस जिस पॉइंट पे उनको लगता था कि गलत है और हमें भी लगता था कि यहाँ सुधार होना चाहिए, हम सरकार से मांग करते थे, करते रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
अभी सरकार में आ गए हैं हम लोग, अब बैठ के बातें होगी, उस पर चर्चा होगी।
हम्म
अभी ये सवाल राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता के रूप में कहना मेरे लिए थोड़ा संभव नहीं है कि इसको कैसे सुधारा जाए। टाइम लगेगा, थोड़ा टाइम दीजिए।
ऐसे नोटिफिकेशन का क्या महत्व, जिस नोटिफिकेशन का पालन भी ना किया जाए, वो भी आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने उस नोटिफिकेशन को लाया, उसको खुद ही मानने को तैयार नहीं है, supplementary रिज़ल्ट नहीं जारी कर रहे हैं, थर्ड फेज का बहाली निकाल दिए, कह रहे हैं इसी को supplementary एग्जाम समझा जाए, तो फिर ये तो अन्याय हो गया अभ्यर्थियों के साथ।
देखिए, पहले भी हम लोग चर्चा करते आए हैं कि पहला फेज जो हुआ था उसमें भी ऐसा हुआ था कि डीएलएड वाले और बीएड वाले का था एक से पाँच वाला, उसमें भी नोटिफिकेशन हो गया था, इवन एग्जाम कंडक्ट हुआ, रिजल्ट रोक दिया गया, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी गड़बड़ी तो हुई ना सर।
हम्म हम्म तो तो सुप्रीम कोर्ट का आदेश था, तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर कौन क्या बोलेगा, लेकिन यहाँ तो आयोग का एक अध्यक्ष इस इस फैसले से सरकार चुप हो जा रही है।
तो हाँ, मान रहे हैं हम कि मान रहे हैं। अब ये इस पे देखना पड़ेगा कि क्या है, कहाँ पे गड़बड़ी है, और सरकार में हम लोग अभी आए हैं, थोड़ा टाइम दीजिए, पूरी तरह सरकार बन जाए, गठित हो जाए, हर एक डिपार्टमेंट काम करने लगे सुचारू रूप से, फिर इस पे हम लोग चर्चा करें तो अच्छा रहेगा।
अब तो अतुल प्रसाद जी ने ये फैसला ले लिया है कि अब नहीं जारी किया जाएगा, फिर अब सरकार आपकी बन गई, थर्ड फेज का परीक्षा भी हो जाएगा, अभ्यर्थियों को क्या मिलेगा?
नहीं, कोई
सरकारें बदल गई, नीतीश जी मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री रह गए, उप मुख्यमंत्री बदल गए, लेकिन परिस्थिति जो है अभ्यर्थियों का जस का तस रह गया, उनका मांग कौन सुनेगा?
हम तो अभी आए हैं ना सरकार में, हम तो यही आपसे चर्चा कर रहे हैं कि टाइम दीजिए, एक बार चर्चा हो, बैठे हम लोग, फिर इस पे बात करेंगे कौन कौन से मुद्दे ऐसे हैं जिस पे हमें लगता है।
हम्म
हमारे नेता ने सरकार में आने के बाद भी कहा कि इस तरह का फरमान की तीन एग्जाम आप नहीं पास कर पाए तो आपको नौकरी से निकाल देंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म
और साथ ही साथ उन्होंने सुझाव भी दिया, बहुत से ऐसे कार्य हैं जो टीचर से कराया जाता है, आप उसके लिए रख लीजिए।
हम्म हम्म
बहुत से ऐसा है, गन्ना है, आपको चुनाव के समय होता है, बहुत से ऐसा कार्य है जो पढ़ाई करते हुए टीचर करना पड़ता है, उसमें आप डाल दीजिए। तो अभी तो शुरुआत है, आने दीजिए, थोड़ा समय दीजिए, हम लोग उस पर बैठ के चर्चा करेंगे, सरकार के साथ चर्चा करेंगे।
ये थे हमारे साथ rljd के प्रवक्ता हेमंत कुमार, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि अभी तो हमारी सरकार बनी है, अगर बात की जाए तो इससे पहले महागठबंधन की सरकार थी, लेकिन अभी एनडीए की सरकार बनी है, कुछ दिन और बीतने दीजिए, इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। अभ्यर्थियों के हित में जो फैसला लिया जाना है वो लिया जाएगा, क्योंकि हमारे नेता लगातार अभ्यर्थियों के हित में सोचते हैं और उनके हित में ही खड़े रहते हैं। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहे Media Darshan. धन्यवाद।